नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। 90% हार्ट ब्लॉकेज को भी 0% बना देगा ये चमत्कारी घरेलू नुस्खा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए जो नुस्खा या फिर जानकारी लेकर आए हैं वो बहुत अधिक खास है, क्योंकि आप भी इस चमत्कारिक नुस्खे के प्रयोग से अपने शरीर की हार्ट ब्लॉकेज को खोल सकते हैं। चाहे आपके शरीर में 90% तक हार्ट ब्लॉकेज हो, ये नुस्खा आपकी 90% हार्ट ब्लॉकेज को भी जीरो बना देगा। दोस्तों, इतना चमत्कारिक है ये नुस्खा, और ये नुस्खा आपको बना बनाया भी मार्केट से मिल जाता है। उसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी इसको बाय कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने बाईपास या एंजियोप्लास्टी करवा रखी है तब तो ये प्रयोग आपके लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि एंजियोप्लास्टी करवाने के बाद स्टंट के आसपास अधिक मात्रा में कोलेस्ट्रॉल जमना शुरू हो जाता है और थोड़े समय के बाद दोबारा एंजियोप्लास्टी करवानी पड़ती है। अगर आपको छाती में दर्द और श्वास लेने में बहुत कठिनाई आती है और आपकी रिपोर्ट जैसे कि टीएमटी इत्यादि भी पॉजिटिव आ गई हो, कोलेस्ट्रॉल भी बहुत अधिक बढ़ा हुआ मिले, इकोकार्डियो में हृदय की एफिशिएंसी कम मिले और ब्लॉकेज भी 90% से ऊपर आए, तो संभवतः है आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी और डॉक्टर तुरंत आपको बाईपास या एंजियोप्लास्टी की सलाह दे सकता है। मगर क्या कोई ऐसी गारंटी है जो कहे कि एंजियोप्लास्टी करवाने के बाद आपका हृदय बिल्कुल सही तरीके से काम करेगा या फिर से आपको समस्या नहीं आएगी? तो दोस्तों, इसका आंसर है कि ऐसी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा चमत्कारिक नुस्खा लेकर आए हैं जो आपके शरीर में यदि ब्लॉकेज 90% होगी वो उस 90% ब्लॉकेज को भी जीरो बना देगा। इनको अपनाकर एक महीने के बाद आप दोबारा रिपोर्ट करवाएं और अपने नतीजे सब लोगों के साथ शेयर करें। ये नुस्खा अपनाकर अनेक रोगी सही हो चुके हैं और अभी बारी आपकी है, क्योंकि आपके शरीर में ब्लॉकेज है तो अपनाना भी आपको ही पड़ेगा। और अगर आपने बाईपास या एंजियोप्लास्टी करवा रखी है तब तो ये प्रयोग आपके लिए बहुत अधिक खास है, क्योंकि एंजियोप्लास्टी करवाने के बाद जो स्टंट के पास कोलेस्ट्रॉल जमना शुरू हो जाता है उससे आपको दोबारा से एंजियोप्लास्टी की नौबत आती है और ये नुस्खा आपकी उस ब्लॉकेज को भी सही कर देगा जिससे कि आपको एंजियोप्लास्टी की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इस बेहतरीन नुस्खे के बारे में। इसके लिए जो आवश्यक सामग्री है वह है अदरक का रस, नींबू का रस, लहसुन का रस और एप्पल साइडर सिरका। अब जानते हैं नुस्खे को बनाने की विधि। अदरक का रस, नींबू का रस, लहसुन का रस और एप्पल साइडर सिरका, इन सब को एक एक कप लेकर चारों को मिलाकर धीमी आंच पर गर्म करें। और आपने 4 कप लिए थे, जब यह 3 कप रह जाए तो उसे ठंडा करके इस मिश्रण में 3 कप शहद मिला लें। बस आपका नुस्खा तैयार है, आपकी दवा तैयार है, आपके शरीर की 90% ब्लॉकेज को जीरो बनाने के लिए। रोज इस दवा के तीन चम्मच सुबह खाली पेट एक गिलास गर्म पानी में घोलकर आपको उसको पीना है। एक गिलास उस गर्म पानी को पीना है। तीन चम्मच लिए, वो एक गिलास गर्म पानी में, हल्के गर्म पानी में घोले और उस गिलास को आपने पी लिया। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके शरीर की 90% ब्लॉकेज भी जीरो बन जाएगी इस नुस्खे के प्रयोग से ही। एक महीने के जब आप अपनी रिपोर्ट कराएंगे एक महीने के बाद, तो आप देखेंगे कि आपके शरीर में तो कहीं ब्लॉकेज है ही नहीं। तो दोस्तों आप भी इस नुस्खे को अपनाइए और अपने शरीर की सभी ब्लॉकेज को खोल दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।